And C are voltmeter of resistance R 1.5 R 1.5 R and 3R respectively. As shown in the figure, when sum of the potential difference is applied between X and Y, uh, the voltmeter reading VA, VB and VC respectively then. ठीक है, तो इसमें जो पूछ रहा है ना जी, इसमें VA, VB, VC में रिलेशन पूछ रहा है। तो मैं आपको एक बेसिक कॉन्सेप्ट बताता हूँ। इस तरीके से मान लीजिए ये रेजिस्टेंस है, यहाँ भी रेजिस्टेंस है, यहाँ भी रेजिस्टेंस है। इसको मैं फिलहाल R1 मान ले रहा हूँ, इसको मैं R2 मान ले रहा हूँ, इसको डिराइव नहीं कर रहा हूँ, ये करंट I है। मान लीजिए इधर कितना गया I1, इसमें कितना गया I2। तो अगर आपको I1 निकालना होगा तो मैंने बताया था total resistance R1 plus R2, इससे मतलब नहीं है इन दोनों से, दोनों को नीचे ऐड कर लीजिए। निकालना I1 में है तो ये R2 ऊपर लीजिए, नेट करंट से मल्टीप्लाई कर दीजिए। I2 भी अगर आपको निकालना है तो टोटल रेजिस्टेंस इसको नहीं, इन दोनों के है ना, तो R1 प्लस R2 नीचे कर लीजिए। निकालना किसमें है, I2 में है, तो R1 ऊपर ले लीजिए, यहाँ I कर लीजिए। इस कॉन्सेप्ट का यूज करके आप इसे जल्दी समझ सकते हैं, थोड़ा फास्ट हो जाएगा, है ना। तो इसमें करिए जरा, इसमें करंट मैं कितना मान ले रहा हूँ आई, इसमें कितना मान ले रहा हूँ I1, इसमें कितना मान ले रहा हूँ आई। इसका रेजिस्टेंस कितना है जी R, B का कितना है 1.5 R और इसका कितना है जी 3R। तो इसमें V निकालोगे तो I इंटू R आएगा, ठीक है। इसको मैं VA बोल रहा हूं, ठीक है। इसमें निकालना होगा तो ये हमारा I इंटू R होगा, ठीक है। इसमें VB निकालेंगे, I इंटू R। I निकालने का मैंने तरीका क्या बताया, टोटल रेजिस्टेंस नीचे 1.5 प्लस 3, 1.5 R और प्लस 3R नीचे, निकालना किसमें है करंट, इसमें तो ऊपर ले लीजिए 3R और ये हो गया I, मेन करंट यहाँ I माने I ले लो, ये हो गया हमारा I इंटू R। R कितना है जी इसका 1.5, 1.5 R, ठीक है। नॉर्मली अब इसको सॉल्व करना है आपको, सॉल्व करोगे तो इसे एक चीज ध्यान रखना, सिंप्लीफाई करो। मैं डायरेक्ट लिख दिया हूँ क्योंकि मैं पीछे ये फॉर्मेट बता दिया हूँ, इसलिए मैं डायरेक्ट ही कर रहा हूँ, ठीक है। कि यहाँ का करंट I वन जो निकालेंगे, टोटल रेजिस्टेंस नीचे, इसमें निकालना है तो ये थ्री आर ऊपर इंटू आई, ठीक है, ये आई वन हो गया इंटू आर, ठीक है। इसको सिंप्लीफाई करने के बाद कितना आ रहा है जी, ये आ रहा है थ्री आर ऊपर होगा, नीचे कितना हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव आर होगा इंटू आई होगा, मेरी बात से सहमत हो, तो वन पॉइंट फाइव इंटू आर, अच्छा थ्री इंटू वन पॉइंट फाइव कितना हो जाएगा four point five, four point five R divided by four point five R, I यहीं रहने, एक आर यहीं रहने दीजिए तो कट गया, ये कितना हो गया आई इंटू आर आ गया, ठीक है। सेम कॉन्सेप्ट से आप यहाँ भी निकाल लीजिए, यहाँ पे भी निकालेंगे तो इसे वीसी मानेंगे, आई इंटू आर करना है, आर तो थ्री आर है, तो लिखो इसमें आई निकालने का तरीका कितने हैं जी 1.5 आर plus 3R कर लीजिए। निकाल इसमें रहे तो ऊपर कितना लेने वाले हैं, 1.5 आर इंटू क्या करना है आपको आई, ये जो मेन करंट आ रहा है ये आई टू हो गया और I two into R, R कितना है 3R, तो इसमें 3R से आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, सिंपल है ना। इसको करिए, आई और आर एक साथ रखिए, 1.5 इंटू थ्री करोगे तो कितना हो जाएगा 4.5 आर होगा। इसको ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा 4.5 आर होगा। ये आई और आर एक साथ रहने दीजिए, ये कट जाएगा तो ये कितना आएगा आई इंटू आर आएगा। आई इंटू आर यहाँ आ गया, यानी इसमें हो क्या रहा है, VB की वैल्यू भी आई इंटू आर आ रहा है, VC की वैल्यू भी कितना आ रहा आई इंटू आर आ रहा है, और VA की वैल्यू भी आई इंटू आर, तीनों इक्वल आ रहा है। In the sense C option करेक्ट।